देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन मैं करवाने जा रहा हूँ। मुझे मैसेज मिला कि सर इस क्वेश्चन में समझ नहीं आ रहा है। बेसिकली हमने अगर क्वेश्चन किए थे अपने जो नोट्स में, ठीक है, इलस्ट्रेशन, उसमें मैंने कन्वर्जन से रिलेटेड एक क्वेश्चन करवाया था, ठीक है। अपने नोट्स ओपन करके देखिए, उसमें एक क्वेश्चन होगा, इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो जाते हैं डिबेंचर्स। अगर वो आपने अच्छे से पढ़ा होता, ठीक है, और उसके बाद अगर ये क्वेश्चन किया होता, इसमें थोड़ा सा ही दिमाग लगाया होता तो ये क्वेश्चन सोल्व हो जाता, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। डाउट कब आता है? जब वो क्वेश्चन आपने अच्छे से नहीं पढ़ा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको यहाँ पे डाउट हो रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, आइए क्वेश्चन नंबर सेवन को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। क्या कहता है क्वेश्चन? क्वेश्चन आपके पास में कहता है, एक मिनट, हाँ, क्वेश्चन आपके पास में कहता है यहाँ पे कि कंपनी ने इशू करे है, question number seven, company issue करती है यहाँ पे fifteen percent convertible debentures, okay, सौ रुपये वाले हंड्रेड रुपीज़ ईच के हिसाब से एट अ पार इशू किया गया है, ठीक है, बहुत बढ़िया, अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं दिख रही है। आगे देखते हैं। विथ अ मैच्योरिटी पीरियड जो है वो सिक्स ईयर का है, इसका मतलब रिडीमेबल डिबेंचर्स है, राइट, रिडीमेबल डिबेंचर्स है, वो ऑब्वियसली कन्वर्टिबल है तो कभी ना कभी रिडीम होने वाले, कन्वर्टिबल का मतलब क्या होता है, ऐसे डिबेंचर्स जो इक्विटी शेयर में कन्वर्ट होने वाले, मतलब कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई टाइम पीरियड तो होगा ही होगा। हमें पहले ही पता चल गया था, कन्वर्टिबल वर्ड से ही पता चल जाता है कि ये रिडीमेबल हो गए, और कहा भी है सिक्स ईयर, ठीक है, राइट। आगे बढ़ते हैं। On maturity each debentures will be convert into two equity shares, okay, तो एक डिबेंचर्स के बदले दो इक्विटी दिए जाएंगे। टोटल डिबेंचर्स है कितने? हम्म, कहा नहीं है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते चलेंगे। एक डिबेंचर्स के बदले दो इक्विटी शेयर मिलेंगे, ये तो हमें पता चल गया, इसे मार्क कर लेते हैं। आगे बढ़ते हैं। Risk free rate of return जो है वो टेन परसेंट है, मार्केट रिस्क प्रीमियम जो है वो एटीन परसेंट और beta of the company one point two five है, ठीक है। Company has paid dividend, paid, okay, word important, paid, ठीक है, पेड डिविडेंड twelve point seventy six, ठीक है, rupees twelve point seventy six per share के हिसाब से। Five year ago it paid dividend of ten rupees per share and floating cost जो है वो पाँच परसेंट है। फ्लोटिंग कॉस्ट भी इंपॉर्टेंट रहता है, स्टूडेंट अगर भूल जाए, ठीक है, वैसे इसकी ट्रीटमेंट में कोई बड़ी बात नहीं है, एनपी आपका नेट प्रोसीड में से माइनस करना होता है, लेकिन भूल जाए तो पूरा ही आंसर गलत है, राइट। तो इसे मेरे ख्याल से मार्क करना सही रहेगा। जब क्वेश्चन हम एग्जाम में आता है तो इस तरीके से मार्किंग करनी पड़ती है, वरना फ्लोटिंग कॉस्ट डेफिनेटली आप भूल जाएंगे, राइट। चलिए, और इसके बाद ये भी मार्क करिएगा, पाँच साल पहले जो है हमने डिविडेंड पे करा था, वो कितना पे करा था, दस दस रुपये के हिसाब से, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है पाँच परसेंट प्रेफरेंसेस। अच्छा, तो यहाँ पे एक अपना जो कैपिटल बदल गया है। सबसे पहले तो ये कन्वर्टेबल डिबेंचर्स की बात कर रहा था, अब दूसरी कैपिटल की बात कर रहा है प्रेफरेंसेस, ठीक है। पाँच परसेंट वाले प्रेफरेंसेस है, कहता है सौ रुपये वाले हैं। इशू किए थे हमने दस रुपये प्रीमियम के हिसाब से और this share are redeemable after ten year, right. Ten year के बाद जो है वो रिडीम होने वाले हैं और फ्लोटिंग कॉस्ट जो है वो सिक्स परसेंट के हिसाब से है इशू पे, ठीक है। अब इशू प्राइस गिवन है, मार्केट प्राइस गिवन नहीं है, ठीक है। तो रिडीमेबल का जब हम फॉर्मूला पुट करेंगे वहाँ पे रिडीमशन वैल्यू और एनपी नेट प्रोसीड दो चीज़ें आएगी। नेट प्रोसीड में क्या होता है सर, मार्केट वैल्यू और इशू प्राइस। मैंने कहा था आपके चैप्टर की स्टार्टिंग में कि नेट प्रोसीड में हम इशू प्राइस कब लेते हैं, मार्केट वैल्यू कब लेते हैं, वो आपको पता है, मैं वापस से बताऊंगा नहीं। बेसिकली यहाँ पे तो एक ही चीज़ गिवन है, इशू प्राइस, तो कोई झगड़ा ही नहीं है, यहाँ पे इशू प्राइस ही ले लेना है। और बात करें अगर रिडीमशन वैल्यू की, तो मैंने ऑलवेज आपको नोट लिखवा के दे दिया है, राइट, अपने नोट्स में मिल जाएगा। नोट्स में क्या लिखवाया था, लिखवाया था ये कि अगर रिडीमशन वैल्यू नहीं गिवन है तो क्या लेंगे sir, face value is equal to redemption value लिखवा दिया है, आपके पास में है नोट्स, ओके। चलिए तो आगे क्या कहता है, कहता है टैक्स रेट जो है वो आपके पास में फोर्टी परसेंट है और कैलकुलेट करना है cost of convertible debentures using approx method and Y T M method से भी आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स, okay. तो सॉल्व करते हैं इसको। चलिए प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, आप भी लिखते जाएंगे साथ साथ, सॉल्यूशन अपनी लैंग्वेज में हो तो बढ़िया है, बाकी तो आ, सॉल्यूशन तो आपके आईसीएम मॉड्यूल में भी है, तो फिर भी मुझसे लिखवाने की क्या ज़रूरत है, राइट। इसका कारण यही रहता है कि अपना अगर सॉल्यूशन लिखा हुआ है तो वो ज़्यादा बेहतर अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो कन्वर्टिबल डिबेंचर्स है, मतलब कि रिडीमेबल है, तो रिडीमेबल का फॉर्मूला पुट करना पड़ेगा। आइए सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछा है कि आपको कन्वर्टिबल डिबेंचर की कॉस्ट निकालनी है। कन्वर्टिबल डिबेंचर्स मतलब कि रिडीमेबल ही है, क्या है सिक्स ईयर्स, ठीक है। तो रिडीमेबल डिबेंचर्स का फॉर्मूला सबसे पहला क्वेश्चन अगर सोल्व करें तो के डी पूछा है और के डी का फॉर्मूला दो ही है हमारे पास, एक इरिडीमेबल का एक रिडीमेबल का। क्वेश्चन ने बता दिया है कि रिडीमेबल है तो रिडीमेबल का फॉर्मूला पुट करना पड़ेगा। क्या था, इंटरेस्ट वन माइनस टी, इसमें ऐड करेंगे अपना R V minus N P divide by two, sorry divide by यहाँ पे एन है और whole divide by R V plus N P divide by two.
ओके, जो चीज़ें पता है वो वैल्यू पुट करेंगे, जो चीज़ें नहीं पता उसको वर्किंग नोट में कैलकुलेट करेंगे। इंटरेस्ट ऑलवेज पता होता है क्योंकि जो रेट होता है वही इंटरेस्ट होता है पंद्रह परसेंट, तो हंड्रेड का पंद्रह परसेंट पंद्रह रुपये। अब ये सब चीज़ें तो मैं क्वेश्चन करवा चुका हूँ, इसलिए मैं डायरेक्ट यहाँ पे कैलकुलेशन बता सकता हूँ, राइट। एक्सप्लेनेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। टैक्स रेट क्वेश्चन में गिवन है forty percent, one minus forty percent, ठीक है। प्लस रिडम्पशन वैल्यू, रिडीम कितने में होने वाला है सर? रिडीम के लिए ही कन्वर्जन, जो कन्वर्टेबल डिबेंचर्स होते हैं, ठीक है, वो कन्वर्ट जो जिसमें होने वाला है सर, कन्वर्ट एक में ही होते हैं equity shares, right. Equity shares में कन्वर्ट होने वाले हैं ना, उस इक्विटी शेयर्स की मार्केट वैल्यू मतलब कि रिडम्पशन वैल्यू। क्वेश्चन करवाया था मैंने, ठीक है, वही क्वेश्चन यहाँ पे है, कुछ यहाँ पे नया नहीं है, राइट। तो हमें क्या करना होगा, रिडम्पशन वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले मुझे उस इक्विटी शेयर्स की मार्केट वैल्यू निकालनी पड़ेगी, मतलब कि वैल्यू निकालनी पड़ेगी उसकी, ठीक है। तो मार्केट वैल्यू जैसे मिल जाएगी वो रिडम्पशन वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। मतलब कि देखिए डिबेंचर्स के बदले इक्विटी प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो इक्विटी की जो मार्केट वैल्यू होगी वही हम रिडम्पशन वैल्यू मान लेंगे। क्वेश्चन मैंने करवाया था वही सेम क्वेश्चन है। तो मुझे करना क्या पड़ेगा, वर्किंग नोट में, वर्किंग नोट में मुझे एक काम करना पड़ेगा। वर्किंग नोट में हेडिंग देके वर्किंग नोट वन सबसे पहले मुझे बनाना पड़ेगा, जिसको हेडिंग दे सकते हैं मार्केट वैल्यू ऑफ इक्विटी, ठीक है। मार्केट वैल्यू ऑफ इक्विटी जिसे हम पी ज़ीरो भी कहते हैं, राइट। अब ये सारी चीज़ें तो आप पढ़ चुके हैं, तो मुझे वापस से इतना एक्सप्लेनेशन नहीं करना पड़ेगा। अगर पी ज़ीरो बोलता हूँ तो तुरंत याद आना चाहिए, ओके। अब पी ज़ीरो निकालना है तो उसके लिए फार्मूलाज वगैरह यूज़ करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसने डायरेक्टली मार्केट वैल्यू गिवन नहीं है। हमने ऐसा क्वेश्चन कहा था, करा था जहाँ पे मार्केट वैल्यू डायरेक्टली गिवन थी, तो हमने वैल्यू पुट कर दिया, आंसर आ गया। लेकिन इसने ये कहा है कि एक डिबेंचर्स के बदले, एक डिबेंचर्स के बदले दो मार्क, दो आपके पास में इक्विटी मिलेंगे, ठीक है, दो इक्विटी शेयर्स मिलेंगे, ये कहा है। इसके बाद इक्विटी की मार्केट वैल्यू क्या रहेगी ये नहीं गिवन है, लेकिन इनडायरेक्ट इन्फॉर्मेशन कह रहा है कि आप एक काम करिए, खुद से फॉर्मूला पुट करके आंसर निकाल लीजिए, ठीक है। अब फॉर्मूला पुट करने में दिक्कत ये आती है कि इक्विटी शेयर्स में तो मैंने पांच फॉर्मूले पढ़वाए, पांच फॉर्मूले है, ग्रोथ का है, अर्निंग प्राइस अप्रोच है, डिविडेंड प्राइस अप्रोच है, काफ़ी सारे फॉर्मूले पढ़ा है। कौन सा फॉर्मूला? फॉर्मूला ऑलवेज डिपेंड करेगा इन्फॉर्मेशन जो क्वेश्चन में गिवन है। क्वेश्चन की इन्फॉर्मेशन को पढ़ो। सर क्वेश्चन की इन्फॉर्मेशन पढ़े तो कहता है कन्वर्ट होगा दो इक्विटी शेयर्स में और कहता है risk free rate of return. और जैसे ये वर्ड बोलता है मुझे पता चल जाता है कि सर हमारे पास पांच में से एक ही ऐसा फॉर्मूला है जहाँ पे risk free rate of return use होता है, और वो है sir C A P M method.
वो है sir C A P M method, ठीक है। तो उसका ही फॉर्मूला मुझे पुट करना है, उसका फॉर्मूला याद करवाइए ज़रा, मुझे याद नहीं है, आप याद करवाएंगे मेरे से पहले आप कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। सी ए पी एम मेथड से के ई कैसे निकलता है, risk free rate of return वाला फॉर्मूला। सर इसका फॉर्मूला इस कुछ इस तरीके से होगा कि सर राय risk free rate of return, ठीक है, इसमें ऐड करेंगे बीटा, इसमें आप जो है इंटू करेंगे आर एम मतलब कि मार्केट पोर्टफोलियो रेट और risk free rate of return इसमें से माइनस करेंगे। अब जब एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो इसके फुल फॉर्म आपको यहाँ पे ब्रैकेट में लिख के आना है, इसके भी नंबर्स होते हैं करके, ठीक है। अच्छा, risk free rate of return कितना है, ten percent, okay ten percent है, प्लस बीटा कितना है, बीटा जो है वो आपके पास में कितना है, बीटा यहाँ पे कहा है, beta of the company one point two five है, one point two five. Risk free market portfolio return कितना है, तो यहाँ पे कहता है मार्केट रिस्क प्रीमियम जो है वो एटीन परसेंट है आपके पास में, तो ये एटीन परसेंट है, और minus risk free rate of return ten percent है। लीजिए आंसर निकाल लीजिए, इसे क्या मिलेगा, के ई मिलेगा। सर अभी भी पी ज़ीरो तो नहीं मिला है, मार्केट वैल्यू तो नहीं मिला है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले के ई निकाल लेते हैं, फिर सोचते हैं क्या करना है आगे। तो करिए कैलकुलेशन, यहाँ पे आपको जो है ब्रैकेट में लिख के आना है कि risk free rate of return कितना है, तो risk free rate of return ten percent है, market risk, market risk premium, okay okay एक मिनट ज़रा, यहाँ पे प्रीमियम है, market risk premium, market risk premium का मतलब क्या होता है, मार्केट रिस्क प्रीमियम का मतलब होता है ये डायरेक्ट आपको लेस करके दे रखा है, हमने यहाँ पे प्रीमियम पढ़ा ही नहीं। मार्केट रिस्क प्रीमियम का मतलब होता है R M minus R F, R M minus R F को करा जाए तो यह मार्केट रिस्क प्रीमियम कहा जाता है। R M minus R F इसको कंबाइनली, इसको combinedly risk free, sorry market risk premium कहा जाता है, मार्केट रिस्क प्रीमियम कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, डायरेक्टली ये एटीन परसेंट माइनस मतलब कि ये दोनों का माइनस करके डायरेक्ट एटीन परसेंट दिया जा रहा है, तो ये बढ़िया बात है, राइट, ये ध्यान रखने वाली बात थी। तो यहाँ पे एटीन परसेंट डायरेक्टली लेस करके दे रखा है, इसका आंसर निकालेंगे आप, तो एटीन मतलब कि zero point eighteen, eighteen percent मतलब कि zero point eighteen into one point two five और इसमें ऐड करेंगे तो ये आंसर मेरा कुछ इस तरीके से आ रहा है, thirty two point five percent, thirty two point five percent हमारा के ई निकल के आ रहा है, ठीक है, के E thirty two point five percent, ठीक है। आगे कैलकुलेशन करते हैं, आगे कौन सी कैलकुलेशन है, के ही निकल के आया। अभी भी हमारा जो मेन मकसद है कि हमें जो है मार्केट वैल्यू चाहिए, पी ज़ीरो चाहिए इक्विटी शेयर्स का, अगर वही मिलेगा तो ही आगे बढ़ेंगे, वरना फिर कैसे बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पी ज़ीरो मुझे चाहिए, अभी भी मुझे पी ज़ीरो नहीं मिला है, के ही मिला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या कर सकते हैं। पी ज़ीरो के लिए तो देखिए हमारे पास में पहले तीन फॉर्मूले थे, उसी से ही पी ज़ीरो कहीं ना कहीं मिल पाएगा। एक तो dividend price approach D one divide by P zero, वो फॉर्मूला था। सेकंड फार्मूला कौन सा पढ़ा हुआ था, अर्निंग प्राइस अप्रोच, जहाँ पे earning divide by P zero था, ठीक है, तो वहाँ से पी ज़ीरो निकल सकता है। और तीसरा फार्मूला गोर्डन का मॉडल, ठीक है, जहाँ पे ग्रोथ वगैरह आता है। ये तीन बेसिकली मेन फार्मूले हैं जहाँ पे पी ज़ीरो हम निकाल पाते हैं। क्वेश्चन को देखते हैं कि कहीं इन्हीं में से कोई अप्लाई नहीं हो रहा है ना, देखते हैं। कहता है कि कंपनी पे कर रही है डिविडेंड बारह पॉइंट सेवेंटी सिक्स के हिसाब से, twelve point seventy six rupees के हिसाब से डिविडेंड, ठीक है, ओके। तो डिविडेंड प्राइस अप्रोच हो सकता है या फिर गोर्डन मॉडल हो सकता है। डिविडेंड पढ़ते ही हमें पता चल जाएगा कि सर डिविडेंड के लिए दो हमारे पास में फॉर्मूला है, डिविडेंड प्राइस अप्रोच और आपके पास में गोर्डन मॉडल, इन दोनों में से ही कोई अप्लाई होगा। आगे देखते हैं। कहता है फाइव ईयर अगो जो है वो डिविडेंड पे किया था दस रुपये, फ्लोटिंग कॉस्ट पाँच परसेंट। अब जैसे ही यह कहता है तो ये क्वेश्चन यहाँ से लेके, यहाँ से लेके ये द कंपनी, यहाँ से लेके मैंने इस क्वेश्चन को सेपरेटली एक क्वेश्चन करवाया था, आपके नोट्स में होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक। अगर आप इसको देखेंगे तो ये सेपरेटली मैंने क्वेश्चन करवा रखा है इतना, ठीक है, कि जब आपको पाँच साल पहले, दस साल पहले, ऐसे पहले का डिविडेंड पे किया कितना वो बताएगा, और लास्ट ईयर हमने पे कितना किया वो बताएगा। इससे हम ग्रोथ निकाल सकते हैं। बेसिकली ये इन्फॉर्मेशन देना is equal to Gordon model apply करना, ये मतलब होता है। तो हमें यहाँ पे पता चल गया कि गोर्डन मॉडल है, वो क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, डायरेक्टली बता देते हैं गोर्डन मॉडल का formula K E is equal to D one divide by P zero और प्लस जी, ठीक है। ये साइन हमें देता है कि ये गोर्डन मॉडल अप्लाई करने के लिए कहा रहा है, तो यहाँ से पी ज़ीरो मुझे मिल जाएगा। के ई तो मुझे पता है thirty two point five percent, D one क्या पता है क्या, लास्ट ईयर हमने जो है पे करा है ट्वेल्व पॉइंट सेवेंटी सिक्स, लेकिन डी वन नहीं पता, ये डी ज़ीरो है, ठीक है। तो डी वन नहीं पता, लेकिन डी वन नहीं पता, डी ज़ीरो पता है, तो डी ज़ीरो का फॉर्मूला होता है डी वन का formula, D zero plus G कर दो तो डी वन मिल जाएगा। D zero twelve point seventy six है, उसमें ग्रोथ ऐड करना है, ग्रोथ कितना है क्वेश्चन ने नहीं कहा, क्वेश्चन ने इनडायरेक्टली कहा है कि पाँच साल पहले डिविडेंड इतना पे करते थे, लास्ट ईयर हमने इतना पे करा। तो देखिए याद करिए मैंने दोनों तरीके से पढ़ाया था आपको, एक फॉर्मूला मैंने आपको पढ़ाया था, कौन सा, एक फॉर्मूला मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर ग्रोथ डायरेक्टली नहीं गिवन है तो उसके लिए दो फॉर्मूले होते हैं, उसमें से एक ऐसा फॉर्मूला मैंने करवाया था और जिस पे ये इस टाइप का क्वेश्चन भी करवाया था, ठीक है। तो यहाँ पे ये वही क्वेश्चन अप्लाई होने जा रहा है। ऐसा कुछ फॉर्मूला पढ़ाया था, रूट में यहाँ पे N D zero divide by D N, ठीक है, और फिर माइनस वन कर देना, ठीक है, फिर माइनस वन कर देना। ऐसा मैंने आपको फॉर्मूला पढ़ाया था, ये वही फॉर्मूला अप्लाई करने का आ चुका है। एन कितना है मतलब कि नंबर ऑफ ईयर, एन का मतलब नंबर ऑफ ईयर मतलब कि कितने साल पहले की कंपैरिजन कर रहे हो। तो यहाँ पे कहता है पाँच साल पहले दस रुपये पे करा था, पाँच साल क्या है, एन है पाँच। सेम क्वेश्चन वही है जो मैंने आपको नोट्स में करवाया था, ठीक है, आपके पास नोट्स हो के वही क्वेश्चन है सेम, तो याद आना चाहिए। डी ज़ीरो का मतलब लास्ट ईयर, लास्ट ईयर में आपने कितना पे करा, मतलब कि लास्ट आपने डिविडेंड कितना पे करा, twelve point seventy six. D N, D N का मतलब कितने साल पहले की बात हो रही है, पाँच साल, तो पाँच साल पहले की बात हो रही है ना, तो वह तब कितना पे किया था, कहता है पाँच साल पहले दस रुपये पे किया था, ठीक है, दस और माइनस वन कर देना है। इस रूट को सोल्व करने के मैंने पाँच स्टेप लिखवा रखे हैं, आपके नोट्स में अवेलेबल है, लेकिन यहाँ पे अगर देखें तो आपको आसानी के लिए आपको यहाँ पे नीचे एक टेबल दे रखा है जिससे आप डायरेक्टली निकाल पाएंगे कि आपका आंसर क्या होगा। देखिए सबसे पहले तो आप इसे सोल्व करिए, यहाँ पे फाइव रूट में इसे करिए twelve point seventy six divide by ten करिए, तो ये आपका आंसर आएगा वन पॉइंट टू सेवन सिक्स, ठीक है, और ये माइनस वन, ओके। अब सबसे पहले इसे सोल्व करने का बहुत आसान तरीका होता है। देखिए आपको यहाँ पे टेबल दो तरीके के दे रखे हैं, ऑलवेज ध्यान रखिए कि जब हमें ग्रोथ चाहिए तो हम यहाँ पे कौन सा टेबल देंगे, एफ वी आई एफ वाला, जहाँ पे इंटरेस्ट रेट ऐसा लिखा होगा, ये टेबल देखना है, ये पी वी वाला नहीं देखना है, ठीक है, ये पी वी फैक्टर के लिए है। ये आपके पास में कब लिया जाता है, जब I R R method apply होता है, यील्ड मैच्योरिटी आपका अप्लाई होता है, तब उसके लिए टेबल होता है, प्रेजेंट वैल्यू बेसिकली, राइट। लेकिन यहाँ पे जो है इंटरेस्ट रेट के लिए होता है। तो सबसे पहले ये बात समझ में आती है कि ग्रोथ का अगर कोई टेबल वगैरह गिवन है और अगर आपको यहाँ पे देखना है कि ग्रोथ कितना होगा तो ऑलवेज ध्यान रखिए ये एफ वी आई एफ वाला टेबल आपको गिवन होना चाहिए। अगर नहीं गिवन है तो वो पांच स्टेप आपको अप्लाई करने पड़ेंगे जो मैंने आपको लिखवा रखे हैं। लेकिन यहाँ पे डायरेक्टली गिवन है तो आपको क्या करना होता है, देखिए बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, समझिएगा। यहाँ पे क्या लिखा है सर, रूट के एन कितना है, इन, इन शॉर्ट में कहूँ एन कितना है, रूट के बाहर कितना लिखा है पाँच, एन कितना है पाँच। तो आपको पी वी आई एफ में जहाँ पे पाँच लिखा है, यहाँ पे पाँच छः सात, जहाँ पे पाँच लिखा है उसको मार्क करिए। आंसर इसी लाइन में है, आंसर इसी रो में है, ठीक है। बाकी सब ऐसे ही आपको कंफ्यूज करने के लिए होता है, तो इसको एक बार के लिए मैं कैंसिल कर देता हूँ। आंसर इसी लाइन में है, ठीक है। एन जितना है उसी रो को आपको देखना है, उसी लाइन में आपका आंसर है, ठीक है। अब कितना आंसर होगा, बिल्कुल सिंपल है, ये आंसर निकाल दो वही आपका आंसर है, ये आंसर आपके पास में निकाल दो वही आपके पास में आंसर है।
ठीक है, वही आपके पास में आंसर होगा। तो डायरेक्टली मैं यहाँ पे देख लूँ इस रो में ये 1.276 कहाँ है, वो रेट जो होगा वही आपका आंसर है। तो 1.276 ये रहा। तो रेट, ग्रोथ रेट कितना होगा सर, 5%। समझ आया, 5% डायरेक्ट मिल गया ग्रोथ, लीजिए काम ही ख़त्म। ग्रोथ रेट 5%, लीजिए काम ख़त्म। डी वन आपको मिल गया, डी वन आपको मिल गया 12.76 प्लस करेंगे 5%, तो यहाँ पे आपका आंसर आएगा 13.398, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे 13.398, ठीक है। पी ज़ीरो के लिए तो ये कैलकुलेशन कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू तो पता ही नहीं होगी, उसके लिए तो ये सब कुछ मगजमारी है। इसके बाद जी तो हमें मिल चुका 5%, मतलब कि 0.05 लिख सकता हूँ मैं, ठीक है। और यहाँ पे 32.5 है, मतलब कि thirty two point five divide by hundred, मतलब कि इसको क्या लिख सकता हूँ, 0.325, ठीक है। ऑलवेज इसे पॉइंट में लिखने की आदत रखिए इस पर, क्योंकि पॉइंट में सोल्व करने का आसानी होती है, परसेंटेज में थोड़ा बहुत दिक्कत आ सकता है कुछ स्टूडेंट को, इसलिए मैं ऑलवेज इसमें लिखवाता हूँ, ठीक है। चलिए तो इसे सॉल्व करेंगे अभी। सॉल्व करने से पहले एक दिक्कत यहाँ पे आएगी। कौन सी दिक्कत आएगी? दिक्कत यहाँ पे ये आएगी कि ग्रोथ ही जो है, हमने ये कैलकुलेशन करा है, इसमें एक दिक्कत यहाँ पे आएगी कि ये जो ग्रोथ हमारा निकल के आया, ठीक है, ये ग्रोथ निकल के आया, ये 5% ग्रोथ निकल के आया, ये कब से निकल के आया, ये आपका डी वन से निकल के आया, ठीक है। लेकिन दिक्कत वाली बात तो ये है कि यहाँ पे बात की जा रही है जो 12.76 है वो तो 5 साल के बाद का है, ठीक है, 5 साल के बाद का है ना। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये 10 रुपये है, 5 साल बाद ये 12.76 पे किया जा रहा है आज, ठीक है। मतलब कि उसको मिला के हमने इसको 5 साल की इफेक्ट देते हुए 5% निकाल लिया, मतलब कि आज जो 12.76 है वो 5% के हिसाब से है, राइट। ये सब कुछ समझ में आता है। अब यहाँ पे एक दिक्कत वाली बात ये है कि आज, आज ठीक है, आज प्राइस कितना है, आज डिविडेंड, डिविडेंड कितना है, डिविडेंड अमाउंट, डिविडेंड अमाउंट जो है वो 12.5 है, 12.76, 12.76 है। आज से हम जो हमारा रेट निकाल के इफेक्ट दे के हम यहाँ पे निकाल चुके हैं अमाउंट 5% है, ग्रोथ 5% हर साल होगा, ठीक है। तो ये 5% सब कुछ मिला के आज का वैल्यू इतना है। दिक्कत वाली बात ये है कि रिडीम आज नहीं होने वाला है, रिडीम 6 साल बाद होने वाला है। मतलब कि रिडीम जो है आज नहीं होगा, आज की वैल्यू 12.76 है, 6 साल बाद होने वाला है, आफ्टर 6 ईयर।
ठीक है, आफ्टर सिक्स ईयर। अब मुझे ये आप बताएंगे कि क्या आफ्टर सिक्स ईयर भी उसकी वैल्यू ट्वेल्व पॉइंट सेवेंटी सिक्स होगी? आंसर इज़ नो। आंसर क्यों नो है? क्योंकि आप समझ रहे हैं कि यहाँ पे फाइव परसेंट ग्रोथ का मतलब ही होता है कि हर साल इतना ग्रोथ हो रहा है, मतलब कि कहीं ना कहीं ये तो आपके पास में क्या है, डी वन है। हमें कहाँ पे जाना पड़ेगा? डी सेवन में जाना पड़ेगा। डी सेवन का मतलब होता है आपके पास में, आ, सिक्स्थ ईयर का एंड या फिर सेवेंथ ईयर का ओपनिंग, डी सेवन पे जाना पड़ेगा, ठीक है। मतलब कि हमें यहाँ पे डी वन की नहीं डी सेवन की ज़रूरत है। अगर मैं यहाँ पे क्लियरिफाई करूँ तो डी सेवन की ज़रूरत है, क्यों? क्योंकि रिडीम सातवें साल में होने वाला है, ठीक है, छः साल बाद। तो यहाँ पे मुझे ज़रूरत डी सेवन की है, ठीक है, डी सेवन की ज़रूरत है। और मेरे पास क्या है अभी? मेरे पास अभी डी ज़ीरो है, ठीक है, twelve point seventy six D zero है। मुझे इसमें five percent, five percent, five percent ऐसे ऐड करते डी सेवन तक पहुंचना है या फिर डी सिक्स तक पहुंचना है, आप कह सकते हैं, ठीक है। D seven, D six, D six का एंड मुझे चाहिए या फिर डी सेवन का स्टार्टिंग चाहिए। मुझे यहाँ तक पहुँचना है, कैसे निकालेंगे? बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो इसी के लिए एक डायग्राम बनाएंगे और उससे हमारा एक सिंपल तरीके से क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। आइए इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ पे सिंपली एक रो मोर देन सफिशिएंट है, इसे मिटा देता हूँ एक बार के लिए। ये डी वन है लेकिन हमें ज़रूरत है डी सेवन की। सबसे पहले एक एक करके काम करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे पी ज़ीरो भी नहीं आएगा, रुक जाइए, एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले हमने फॉर्मूला पुट करा, उसके बाद एक एक करके समझेंगे। सबसे पहले ये समझ में आया कि मुझे डी सेवन चाहिए, डी वन नहीं चाहिए, क्योंकि सात छः साल बाद सातवें ईयर में ये रिडीम होने वाला है, तो हमें डी सेवन की बातें करनी चाहिए, ना कि डी वन की, ठीक है। ये समझ में आया, ठीक है। तो डी सेवन निकालेंगे कैसे? डी सेवन निकालने के लिए बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका है, एक डायग्राम ड्रॉ कर दीजिए। डायग्राम में स्टार्टिंग में आप वो चीज़ लिखिए जो आपके पास में है। डी से रिलेटेड क्या चीज़ है? सर मेरे पास तो डी ज़ीरो है, क्वेश्चन ने कहा है तो डी ज़ीरो है, तो लिखिए डी ज़ीरो। डी ज़ीरो है हमारे पास में, डी ज़ीरो कितना है? ट्वेल्व पॉइंट सेवेंटी सिक्स, ठीक है। अब आगे बढ़ते जाइए, हमें कहाँ तक पहुँचना है सर? डी सेवन, ठीक है। डी सेवन का बिगिनिंग मुझे चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे D one, two, three, four, five, six और डी सेवन का ये बिगनिंग, मुझे यहाँ तक पहुँचना है, डी सेवन तक, ठीक है। या मैं कहूँ डी सिक्स का मुझे एंडिंग तक पहुँचना है, ठीक है। तो डी सेवन का एंडिंग बोले या फिर डी सेवन बोलो, डी सेवन ही सही रहेगा, ठीक है, बिगिनिंग, राइट। तो यहाँ पे मुझे पहुँचना है। हर साल पाँच परसेंट का यहाँ पे ग्रोथ होता है, कहता है क्वेश्चन, ये ग्रोथ का मतलब ही होता है कि हर साल पाँच परसेंट कॉन्स्टेंट ग्रोथ होगा, ठीक है, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट। ऐसा क्वेश्चन मैंने डिविडेंड डिसीजन में करवाया है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आया है तो मैं करवा देता हूँ।
डिविडेंड डिसीजन में फिर से देखने को मिलेगा, इस पे बेस हमने क्वेश्चन करा है। तो यहाँ पे डी ज़ीरो मेरे पास है, मुझे डी सेवन तक पहुँचना है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले इसे चेंज कर लूँ, कहाँ पे पहुँचना है, डी सेवन। अगर डी सेवन यहाँ पे होगा तो ऑटोमेटिकली ये चेंज होगा, ये ऑलवेज होता है। पी क्या होता है सर, डी सेवन होता है तो उसका एक स्टेप पीछे यहाँ पे ऑलवेज होता है, ऑलवेज। तो यहाँ पे डी सेवन है तो ऑलवेज यहाँ पे पी सिक्स ही होगा, ठीक है। तो ये भी चेंज हो गया पी सिक्स। और आप अगर देखें तो मुझे पी सिक्स चाहिए, पी ज़ीरो नहीं है। अगर आप अच्छे से देखें ध्यान से तो मुझे पी सिक्स ही चाहिए। कैसे सर, समझिए। रिडीम कब होने वाला है, छः साल बाद, मतलब कि छः साल बाद, मतलब कि सिक्स ईयर के एंड में मार्केट की प्राइस क्या रही होगी, इक्विटी शेयर, इक्विटी शेयर की मार्केट प्राइस क्या रही होगी, उससे ही तो कन्वर्ट करेंगे। आज की मार्केट प्राइस जान के क्या करेंगे, छः साल बाद रिडीम होने वाला है तो उस टाइम की रिडीम्पशन वैल्यू क्या होगी वही तो हमें जानना है। वहीं पे तो कन्वर्जन हो रहा है, आज की मार्केट वैल्यू पे नहीं होता। जब कन्वर्जन होता है उस टाइम की मार्केट वैल्यू देखी जाती है। तो कन्वर्जन कब होने वाला है, छः साल बाद। तो छः साल बाद की पी ज़ीरो लेंगे ना, पी सिक्स लेंगे ना, पी ज़ीरो थोड़ी ना लेंगे, सीधी सी बात है, राइट। तो ये समझ में आता है। पी का मतलब क्या होता है, एंडिंग की, ठीक है। तो एंडिंग मतलब कि सिक्स ही लेना पड़ेगा, सेवन नहीं ले सकते। सेवन पी सिक्स का मतलब होता है एंडिंग ऑफ सिक्स ईयर, ठीक है, ending of six year, market price at the ending of six year. तो पी ज़ीरो का एंडिंग, पी सिक्स का एंडिंग सॉरी। तो यहाँ पे सिंपली निकाल लीजिए भाई, कैलकुलेटर लीजिए, ट्वेल्व पॉइंट सेवेंटी सिक्स, ठीक है, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट ऐड करते जाएंगे तो देखिए सबसे पहले प्लस फाइव परसेंट, तो आपके सामने आया होगा thirteen point three three, thirteen point three nine eight, फिर प्लस फाइव परसेंट करेंगे। अब यहाँ पे समझने, यहाँ पे भी फाइव परसेंट, यहाँ पे समझने लायक ये है कि सिंपली हमें क्या करना होता है, कैलकुलेटर में ट्वेल्व पॉइंट सेवेंटी सिक्स करिए, twelve point seventy six plus five percent करिए, प्लस फाइव परसेंट जैसे ही करेंगे आपका आंसर आएगा थर्टीन पॉइंट थ्री नाइन एट, ठीक है। ये डी वन आएगा, डी वन का मतलब ईयर वन के स्टार्टिंग में। अब इसमें जैसे ही प्लस फाइव परसेंट करेंगे तो ईयर वन का एंडिंग या फिर सेकेंड ईयर का स्टार्टिंग कह सकते हैं, वो मिलेगा, ठीक है। तो सेकेंड ईयर का स्टार्टिंग मिलेगा, सेकेंड ईयर का स्टार्टिंग मिलेगा, सेकेंड ईयर का स्टार्टिंग प्लस फाइव परसेंट करेंगे तो जैसे ही प्लस फाइव परसेंट करेंगे यहाँ पे डी टू मिलेगा आपको, डी टू मिलेगा कितना, फोर्टीन पॉइंट ज़ीरो सिक्स सेवन, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे वापस से फाइव परसेंट ऐड करेंगे तो यहाँ पे फोर्टीन पॉइंट सेवन सेवन इस तरीके से मिलेगा। मैं शॉर्ट में लिखता हूँ, जगह नहीं है ना। इसके बाद यहाँ पे मिलेगा आपको प्लस फाइव परसेंट करेंगे तो फिफ्टीन पॉइंट फाइव ज़ीरो, ये डी फोर मिलेगा। इसके बाद D five plus five percent करेंगे सिक्सटीन पॉइंट टू एट ये डी फाइव मिल जाएगा। और फिर डी सिक्स के लिए प्लस फाइव परसेंट करेंगे तो ये डी सिक्स मिलेगा seventeen point zero nine nine और इसमें प्लस फाइव परसेंट करेंगे तो डी सेवन मिल जाएगा, ठीक है। ये आपको मिल जाएगा कितना, सेवनटीन पॉइंट नाइन फाइव। लीजिए डी सेवन मिल चुका, हमें डी सेवन ही चाहिए था, डी सेवन मिल चुका, ठीक है। लीजिए डी सेवन, डी सेवन की ज़रूरत थी, डी सेवन मिल चुका, seventeen point nine five, seventeen point nine five four six इस तरीके से है टू, ठीक है। पॉइंट के बाद चार डिजिट ले लेते बढ़िया रहता है। अच्छा है, अब फिर से एक बार यहाँ पे पूरे का पूरा एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले पी सिक्स मुझे यहाँ पे आंसर दे दीजिए, ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव उस तरफ जाएगा तो zero point three two five minus zero point zero five और ये जो आंसर आएगा वो डिवाइड में चला जाएगा seventeen point nine five four six divide by, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आंसर आ रहा होगा six fifty five point two eight nine, ठीक है। ये आपका आंसर आ रहा होगा मार्केट वैल्यू। फिर से एक बार रिपीट करेंगे चीज़ों को, ठीक है। वीडियो थोड़ा बेशक बड़ा होगा लेकिन क्वेश्चन को अच्छे से समझ लें तो अच्छा रहता है। बेसिकली ये क्वेश्चन हम ऐसा कर चुके हैं लेकिन फिर भी मेरा मन है कि मैं पूरा ही एक्सप्लेन कर दूँ। देखिए सबसे पहले समझिए कि हमें पी ज़ीरो की ज़रूरत है, इसलिए हम यहाँ पे रुक गए थे इस क्वेश्चन को सॉल्व करते करते, तो वर्किंग नोट में जाना पड़ा। वर्किंग नोट से पता चला कि हमने यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन गिवन है उससे के ई निकल सकता है, पी ज़ीरो नहीं, तो के ई को तो हमने निकाल लिया। उसके बाद थोड़ा सा आगे क्वेश्चन को पढ़ा तो हमें पता चला कि सर ग्रोथ मॉडल का यहाँ पे कुछ चीज़ें गिवन है, तो उससे रिलेटेड हमने सबसे पहले ग्रोथ निकाला, फाइव परसेंट निकल के आया, ठीक है। टेबल गिवन था वहाँ से निकाला, फाइव परसेंट निकल के आ गया। अब पता चला कि ये तो डी वन मिलेगा फाइव परसेंट ऐड करने से, क्योंकि हमें यहाँ पे डी ज़ीरो गिवन है ट्वेल्व पॉइंट, यहाँ पे अगर आप देखें तो twelve point seven six D zero given है, और रिडीम कब होने वाला है, छः साल बाद, ठीक है। छः साल बाद मतलब कि डी सेवन की ज़रूरत होती है। अगर हम यहाँ पे मार्केट वैल्यू कैलकुलेट करें तो डी सेवन चाहिए हमें, क्योंकि छः साल बाद रिडीम होने वाले तो वही वैल्यू हमें चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे छः साल बाद रिडीम होने वाला है तो उसकी वैल्यू हमें चाहिए। तो यहाँ पे पता चला कि हमें डी वन नहीं डी सेवन चाहिए, और जैसे ये डी सेवन होता है तो कंपलसरी नीचे भी चेंज करना पड़ता है, एक से एक स्टेप पीछे, मतलब कि पी सिक्स ही लेना पड़ता है। सेम ऐसा क्वेश्चन हम डिविडेंड डिसीजन में आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन में से एक कर चुके हैं, ठीक है। वहीं पे मैंने सेम यही चीज़ पढ़ाई थी, तो यहाँ पे भी सेम वही चीज़ है। जैसे ही हमने ये कैलकुलेशन करा आपके सामने आ जाएगा पी सिक्स, ठीक है। पी सिक्स मिल गया, काम खत्म। एक एक डिबेंचर्स के बदले दो मिलने वाले हैं, तो दो इक्विटी मिलने वाले, दो, एक की वैल्यू कितनी है सिक्सटी फाइव पॉइंट, एक की वैल्यू कितनी है, एक शेयर की value two eight nine, sixty five point two eight nine है। तो बताइए एक डिबेंचर्स के बदले कितनी मार्केट वैल्यू के शेयर मिलेंगे, दो into sixty five point two eight nine, मतलब कि one thirty point.
एक डिबेंचर्स के बदले one hundred thirty point five hundred seventy eight इतने अमाउंट के डिबेंचर, इतने अमाउंट के इक्विटी शेयर्स मिलेंगे। बेसिकली दो इक्विटी शेयर्स मिलेंगे जिसकी मार्केट वैल्यू इतनी होगी। लीजिए, काम भी हो गया अपना, अपना काम हो गया। क्वेश्चन को सोल्व कर देंगे हम। यही आपका क्या बन जाएगा सर, यही आपका एनपी बन जाएगा, मार्केट वैल्यू, राइट। लीजिए क्वेश्चन में वैल्यू पुट करिए। रिडम्पशन वैल्यू तो अगर क्वेश्चन ने नहीं कहा है तो वो तो हंड्रेड ही मान के चलेंगे। क्वेश्चन ने नहीं कहा था ना, सॉरी रिडम्पशन नेट प्रोसीड बोल रहा हूँ यहाँ पे। रिडम्पशन वैल्यू रिडीम कितने में होने वाले हैं, तो यही तो कैलकुलेशन करी आरवी, आरवी, ठीक है। और नेट प्रोसीड के बारे में कुछ भी नहीं कहा है तो हंड्रेड मान के चलेंगे, क्योंकि यहाँ पे कहता था कि हंड्रेड रुपीज़ ईच के हिसाब से हमने इशू करा था, तो इशू प्राइस ही हम ले लेंगे, मार्केट वैल्यू कुछ भी नहीं कहा है तो इशू प्राइस हंड्रेड ले लेंगे। और आरवी तो हमने निकाला, उसी के लिए तो ये सारी कैलकुलेशन थी, right. One thirty point fifty seven, one thirty point five seven eight, right. तो इसमें माइनस करेंगे एन पी, एन पी जो है वो हंड्रेड लेके चलेंगे, issue divide by N. Number of year बताइए भाई, नंबर ऑफ ईयर कहा, कितने ईयर, सिक्स ईयर, ठीक है। लीजिए सॉल्व करिए, आंसर निकालिए और क्वेश्चन को ख़त्म करिए, ठीक है। छोटा सा क्वेश्चन था लेकिन समझना बड़ा इम्पोर्टेंट था। One thirty point five seven eight plus hundred divide by six, sorry divide by two. Solve करिए, जल्दी से सॉल्व करिए, और कोई इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन में नहीं है, राइट। अच्छा एक मिनट, फ्लोटिंग कॉस्ट कौन माइनस करेगा भाई? फ्लोटिंग कॉस्ट को तो हमने हाईलाइट कर रखा है और मैं अभी अभी बोल रहा था यहाँ पे आपके पास में कि फ्लोटिंग कॉस्ट जनरल स्टूडेंट भूल जाते हैं, तो यहाँ पे हम थोड़ी ना भूलेंगे। फ्लोटिंग कॉस्ट गिवन है, देखिए हाईलाइट किया हुआ है, फ्लोटिंग कॉस्ट को कैसे भूल सकते हैं भाई। फ्लोटिंग कॉस्ट एनपी में से ऑलवेज माइनस हो जाता है, तो पाँच रुपये यहाँ से माइनस कर देंगे। पाँच परसेंट मतलब कि ऑलवेज ये फेस वैल्यू का होता है, फेस वैल्यू सौ है, सौ का पाँच परसेंट मतलब कि पाँच रुपये, पाँच रुपये माइनस कर दो सौ में से तो नाइन्टी फाइव, राइट। तो नाइन्टी फाइव लेना है भाई, ऐसा कैसे गलती हो जाती, ninety five, right, ninety five, ninety five, okay okay. Calculation को कंप्लीट करिए जल्दी से। अगर इसे सॉल्व करें आपका ये नाइन, ये आपका आंसर आएगा और यहाँ पे आपका कुछ इस तरीके से आंसर आएगा zero point one three two three six eight, ठीक है। कुछ इस तरीके से आंसर आ रहा होगा। इसे परसेंटेज में लिखे, मैंने ऑलवेज कहा है कि आप जो है अपने आंसर में दोनों तरीके से पॉइंट में और परसेंटेज में दोनों लिख के आएंगे। Thirteen point टू फोर परसेंट लिख सकते हैं अगर कम्प्लीटली शॉर्ट में कंप्लीट करना है तो percentage two four percent, right. तो ये आपके पास में के डी निकल के आ जाएगा। जो पहला क्वेश्चन हमें अप्रोक्स, अप्रोक्स मेथड का होता है, अप्रोक्स मेथड मतलब मैं आपको बता चुका हूँ, इसका मतलब होता है फॉर्मूला मेथड, ठीक है। तो फॉर्मूला मेथड हमने अप्लाई किया। इसके बाद सेकंड कहता है वाई टी एम मेथड से करिए। वाई टी एम मेथड से कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स निकालिए। Basically Y T M method मैंने आपको सेपरेट वीडियो में प्रोवाइड करूंगा, ठीक है, लेकिन फिर भी यहाँ पे है तो मैं सबसे पहले इसे एक्सप्लेन कर देता हूँ। वाई टी एम मेथड अगर आपने नहीं पढ़ा है तो उसे पढ़ने के बाद इसे कंप्लीट करिएगा, ठीक है। लेकिन मैं अभी इसी के साथ अगर क्वेश्चन करवा रहा हूँ तो इसी के साथ वाई टी एम मेथड से करवा देता हूँ, ठीक है। बेसिकली I R R method है, जो I R R method मैं आपको ऑलरेडी वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूँ, ठीक है। वाई टी एम मेथड से कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स, ठीक है, शॉर्ट में लिख देता हूँ प्रेफरेंस शेयर्स, निकाल लेते हैं, ठीक है। प्रेफरेंस शेयर्स के बारे में इंफॉर्मेशन है क्या वो बताइए। कहता है कि 10 साल के बाद रिडीम होने वाले, तो यहाँ पे ईयर लिखना होगा। और मैं आपको ऑलरेडी अगर आपने I R R method पढ़ा है मेरे साथ तो आपको पता होगा कि यहाँ पे किस तरीके से लिखा जाता है। एन पी वी निकालनी होती है बेसिकली, दो रेट से एन पी वी निकालनी होती है। और मैंने ऑलवेज आपको I R R पढ़ाते वक्त ही कहा था कि दो रेट के लिए आपको ऑलवेज वो क्वेश्चन में कुछ नया ट्रेंड निकला है कि आई सी कभी भी आपको एक्स, जो आपको एजम्पशन नहीं देगा, आपको वो क्वेश्चन में ही दो तीन रेट दे के चलेगा, ठीक है, दो तीन रेट आपके पास में दे के चलेगा। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपके पास में रेट आपको ऑलरेडी गिवन है, दो तीन रेट। अगर हम देखते हैं, सबसे पहले बताइए यहाँ पे I R R method solve करना है, अगर नहीं पढ़ा है तो पढ़ के बाद में ये देखिएगा। जिन्होंने पढ़ा है उनको बता दूँ कि सबसे पहले ईयर लिखा जाता है, इसके बाद हम यहाँ पे कैश फ्लो लिखेंगे, ठीक है, और इसको यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे पीवी फैक्टर से, और जैसे ही पीवी फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे आपको एनपीवी मिल जाएगा, ठीक है। मल्टीप्लाई करने के बाद एनपीवी मिल जाएगा। ऐसा दो रेट से हमें कैलकुलेशन करने पड़ेंगे, राइट। तो यहाँ पे सिंपली अगर मैं डायरेक्ट सॉल्यूशन में ही बता देता हूँ, चलिए, क्योंकि I R R method मैं यहाँ पे ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूँ, तो डायरेक्ट सॉल्यूशन से ही मैं बता देता हूँ। यहाँ पे ये लीजिए, आपके पास में ये सॉल्यूशन है आपका। देखिए सबसे पहले यहाँ पे टोटल 10 साल है, तो ईयर ज़ीरो, जैसे कि मैंने कहा था कि I R R method है, ईयर ज़ीरो से स्टार्ट होगा, ईयर ज़ीरो में पी फैक्टर ऑलवेज वन होता है, ये भी बताया था, ठीक है। इसके बाद 1 से 10 साल डायरेक्ट लिख लिया। क्यों लिख लिया? क्योंकि हर साल अगर हमारी इनकम, याद करिए मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर हर साल इनकम आपकी सेम रहती है, अगर आपकी इनकम हर साल सेम है तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, एक साथ लिख लेंगे, उसका पीवी फैक्टर हम क्यूमुलेटिव पीवी फैक्टर लिख देते हैं और आपके पास में आंसर आ जाता है। और 10वें साल जो है हमारे पास में रिडीम होगा तो उसकी वैल्यू अलग से मिलेगी, इसलिए 10वें साल का पीवी फैक्टर अलग से लिखना पड़ता है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे मेन चीज़ है कैश फ्लो लिखना। सबसे पहले तो ईयर ज़ीरो में खर्चा लिखा जाता है कि कितने में हमने परचेज़ करा। तो कहता है कंपनी ने जो है यहाँ पे प्रीमियम से इशू करा था 10%, तो यहाँ पे 10% प्रीमियम मतलब कि 100 प्लस दस परसेंट मतलब कि एक सौ दस में हमने परचेज़ किया होगा, एक सौ दस में परचेज़ किया होगा ना, राइट, एक सौ दस में परचेज़ किया होगा, लेकिन यहाँ पे फ्लोटिंग कॉस्ट का चार्ज कटा होगा। फ्लोटिंग कॉस्ट का चार्ज कितना है, सिक्स परसेंट, ठीक है, तो सिक्स परसेंट कटा होगा और सिक्स परसेंट तो इशू प्राइस में से, इशू प्राइस है हमारा एक सौ दस, इशू प्राइस के ही ऊपर होता है, ठीक है। नॉर्मली फ्लोटिंग कॉस्ट को हम फेस वैल्यू पे ले लेते हैं, लेकिन जब कैलकुलेशन यहाँ पे इशू प्राइस गिवन है तो इशू प्राइस पे ही लेंगे, राइट। नो जनरली देखिए यहाँ पे floating cost generally issue price पे ही होता है, ठीक है, इशू प्राइस, क्योंकि मैंने आपको वैसे भी लेक्चर में बताया था कि फ्लोटिंग कॉस्ट खर्चा है जो इशू करने पे होता है, तो सीधी सी बात है इशू प्राइस होगा उस पर ही लिया जाता है, ठीक है। लेकिन इशू प्राइस जनरली क्वेश्चन में सौ देखने को मिलती है, इस बार यहाँ पे कुछ नया है, कहता है इशू प्राइस एक सौ दस है, तो यहाँ पे आपको क्लैरिफाई कर दूँ कि फ्लोटिंग कॉस्ट इशू प्राइस पे होता है, राइट, क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि फ्लोटिंग कॉस्ट एक तरीके का खर्चा है जो इशू करने पे होता है, सिक्योरिटी जब इशू करते हैं तो तब खर्चा लगता है, इसलिए रिटेन अर्निंग पे कभी भी फ्लोटिंग कॉस्ट नहीं होता, राइट। तो यहाँ पे सिक्स परसेंट माइनस कर देंगे तो यहाँ पे आपका आंसर कितना आएगा, one zero three point four, ये खर्चा आपका। तो सबसे पहले खर्चा लिख लिया, ठीक है, ये खर्चा लिख लिया हमने। इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे सर, हर साल हमें इनकम कितनी होने वाली है, कहता है कि डिविडेंड मिलेगा, राइट, हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, डिविडेंड मिलेगा। कितना डिविडेंड मिलेगा सर, पाँच परसेंट। पाँच परसेंट को किस पे होता है, ऑलवेज हंड्रेड पे, तो फाइव परसेंट का यहाँ पे करेंगे तो पाँच रुपये हर साल डिविडेंड मिलेगा, पाँच रुपये डिविडेंड, ठीक है, पाँच रुपये हर साल डिविडेंड मिलेगा। और आपके पास में जब टेंथ ईयर आएगा तो आपको पूरे उसके पैसे मिल जाएंगे। कि रिडीम कितने में होने वाला है, अगर कुछ भी नहीं कहा है तो हम क्या मान लेंगे, एट अ पार होगा रिडीम, ठीक है, तो हंड्रेड रुपीज़ ले लिया, ठीक है। ये लीजिए, एक काम करना पड़ेगा मुझे, यह सोल्व करवाना पड़ेगा, इस तरीके से नहीं चलेगा ये जो सॉल्यूशन गिवन है। चलिए एक काम करता हूँ, मैं इसे सॉल्व ही करवा देता हूँ। यहाँ पे बेसिकली मैं एक फॉर्मेट बना लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है, और इसे सॉल्व ही करवा देता हूँ, राइट। देखिए यहाँ पे सबसे पहले परसेंटेज की मैं क्लेरिफिकेशन कर दूँ कि आपको चार पाँच परसेंटेज ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन हो गया। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीन परसेंट एक गिवन है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री मतलब कि थ्री परसेंट, फाइव परसेंट गिवन है। बढ़िया बात यह है कि ये सिर्फ और सिर्फ तीन और पाँच की ही बात कर रहे हैं, मतलब कि वो डायरेक्टली आपको कह रहा है कि भाई एक काम करो, तीन परसेंट लो और पाँच परसेंट लो, दो ही है, ठीक है। ये P V I F A क्या मतलब होता है sir, P V I F A का मतलब होता है वो आपको टोटल देता है। अभी मैं एक्सप्लेन करता हूँ, अभी मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि पी वी आई एफ का मतलब क्या होता है और P V I F A का मतलब क्या होता है, अभी मैं बात करता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक टेबल बना लेता हूँ, राइट। चलिए टेबल में यहाँ पे लीजिए मैंने यहाँ पे टेबल भी बना लिया है। बताइए ईयर ज़ीरो पे कितना खर्चा होने वाला था, ये अभी अभी हमने कैलकुलेट करा एक सौ तीन पॉइंट चार, ये लिख लिया हमने, ठीक है। इसके बाद हर साल कितना मिलने वाला है, पाँच रुपये हर साल मिलने वाला है दस साल तक। दस साल के बाद रिडीम होने वाला है ना, दस साल, तो पाँच साल तक, दस साल तक पाँच पाँच रुपये मिलता रहेगा डिविडेंड। और जैसे ही दसवां साल आएगा हमें क्या मिलेगा, दसवां साल पे हमें मिलेगा अमाउंट, जो रिडीमशन की बात नहीं है तो सौ रुपये मिल जाएगा, वो हम यहाँ पे मान के चलेंगे, ठीक है, रिडीम एट अ पार हो जाएगा, ठीक है, इतना क्लियर है। अब पीवी फैक्टर के लिए वो खुद कह रहा है कि एक परसेंट तीन लो और एक परसेंट पाँच लो, दो परसेंट लेना होता है, एक से एन पी वी पॉजिटिव आना चाहिए, एक से नेगेटिव, तो उसने खुद खुद कहा है कि दो परसेंट ये है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे एक से पॉजिटिव आएगा, एक से नेगेटिव आएगा। देख लेते हैं, सबसे पहले पीवी फैक्टर यहाँ पे लिख लेते हैं। तो ईयर ज़ीरो में पीवी फैक्टर ऑलवेज वन होता है, ऑलवेज वन, ठीक है। और यहाँ पे पीवी फैक्टर जो है दस साल का टोटल कितना होगा, तो देखिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आपको टेबल में गिवन है, टेबल में अगर आप देखें तो यहाँ पे तीन परसेंट, मुझे यहाँ भी तीन परसेंट की कैलकुलेशन कर रहा हूँ, तीन percent P V F A, F A का मतलब होता है टोटल मिला के, मतलब कि आप जिस भी ईयर में जाओगे तो वो टोटल देगा उसका। जैसे कि मैं तीसरे साल में देखूँ तो तीन साल का ये टोटल है, तीन साल का टोटल आप खुद कर सकते हैं। अगर यहाँ पे टोटल करेंगे पी वी एफ, ठीक है, तो टोटल आपको वही मिलेगा। अगर कोई चेक करना चाहे तो कर सकता है। यहाँ पे देखिए तीन साल का ये पी वी फैक्टर का टोटल निकालो, इसका टोटल जो है वो इतना ही आएगा two point eight nine two nine, ठीक है। ये इसका मतलब होता है जिस भी ईयर में आप देख रहे हो ना उसका टोटल दे देगा डायरेक्ट। हमें यही चाहिए, हमें पीवी फैक्टर का सम ऑफ पीवी फैक्टर चाहिए दस साल का तीन परसेंट के हिसाब से। तो अगर मैं डायरेक्ट दसवें साल पहुंच जाऊँ तो मुझे sum of PV factor directly given है। आप खुद भी निकाल सकते हैं one by one divide by one plus three percent करके equal to equal to press करके, लेकिन अगर डायरेक्टली गिवन है तो क्या ही दिक्कत है। डायरेक्टली गिवन है eight point five three zero, ठीक है। और दसवें बार, दसवें साल में एक बार आपको पैसा मिल जाएगा, ठीक है। यह दस साल तक नहीं मिलना, इसमें क्यूमुलेटिव नहीं लेना, ये दसवें साल एक ही बार मिलेगा। तो दसवें साल का पी फैक्टर कितना है, दसवें साल का पी फैक्टर है, क्यूमुलेटिव नहीं चाहिए दसवें साल का, क्योंकि पैसे सौ रुपये कब मिलेंगे, दसवें साल एक ही बार मिलेंगे ना, हर बार नहीं मिलेंगे। तो दसवें साल एक बार मिलेंगे, तो उसका पी फैक्टर है zero point seven four four, ठीक है। अब इसका कैलकुलेशन करिए जल्दी से, मल्टीप्लाई करिए, ये one zero three point four खर्चा है और ये इनकम है, तो इनकम को मल्टीप्लाई करूँगा पाँच into eight point five three zero, तो forty two point six five, ठीक है, और seven point four four, zero point seven four four into hundred, तो ये seventy four point फोर आएगा, ठीक है। इसका कैलकुलेशन करेंगे, एक बार के लिए फाइव परसेंट का भी सोल्व कर देते हैं। बताइए दस साल का क्यूमुलेटिव कितना है फाइव परसेंट में? फाइव परसेंट में पी वी एफ ए में देखेंगे दस साल का क्यूमुलेटिव है seven point seven two two, ठीक है। और दसवें साल का पी वी फैक्टर कितना है? पाँच में परसेंट। पी वी एफ का मतलब ये ईयर वाइज होता है और एफ ए का मतलब क्यूमुलेटिव होता है। तो एफ में देखूंगा दसवें साल का P V factor zero point six one four, ठीक है। मल्टीप्लाई करके आंसर निकाले, कैश फ्लो इंटू करना, cash flow into P V factor होता है। तो ये तो ऑलवेज one zero three point four ही होगा, खर्चा है, ओके। और यहाँ पे पाँच into seven point seven two two, thirty eight point six one, और ये hundred into six one, hundred into point six one four, तो सिक्सटी वन पॉइंट फोर, ठीक है। ये हमारा कैलकुलेशन हो गया। आंसर निकालिए इसका। ये खर्चे को माइनस दिखा देना, राइट। ये यहाँ पे खर्चा ऑलवेज माइनस में होता है, आउटफ्लो मतलब कि लीजिए जल्दी से आंसर निकालिए इसका टोटल एनपीवी निकल के आ जाएगा, तो आईआरआर का फॉर्मूला पुट कर देंगे। तो इसका टोटल जो है यहाँ पे आ रहा होगा, एक बार कैलकुलेशन कर लेता हूँ, वन ज़ीरो थ्री पॉइंट फोर ये माइनस है, plus forty two point six five plus seventy four point four, तो ये आएगा आपके पास में thirteen point six five positive. तो ऑब्वियसली यहाँ से नेगेटिव आएगा, एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि आईसीएआई ने मॉड्यूल ने खुद यहाँ पे दो परसेंटेज दिया है, तो एक से पॉजिटिव है तो दूसरे से नेगेटिव होना कंपलसरी है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे नेगेटिव ही आएगा। एक बार चेक कर लेते हैं, वन ज़ीरो थ्री पॉइंट फोर ये minus plus thirty eight point sixty one plus sixty one point four, तो ये आपके पास में आंसर आएगा three point thirty nine but negative. चलिए, तो आईआरआर का फॉर्मूले की जो कंडीशन होती है कि एक एनपीवी पॉजिटिव चाहिए एक एनपीवी नेगेटिव चाहिए, वो फुलफिल हो रही है, तो तुरंत आईआरआर का फॉर्मूला पुट कर देंगे। तो IRR is equal to lower rate LR, ठीक है। यहाँ पे मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आप फुल फॉर्म एग्जाम में कंपलसरी फुल फॉर्म लिखना पड़ता है कि एलआर का मतलब क्या है, तो लोअर रेट, ठीक है। यहाँ पे मैं डायरेक्ट बता देता हूँ, बेसिकली मुझे सॉल्यूशन करवाना था लेकिन डिटेल में हम जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे सिंपली एनपीवी लेना होता है लोअर का, एनपीवी ऑफ लोअर रेट, और एनपीवी नीचे डिवाइड बाय करना होता है NPV of lower rate minus करना होता है एनपीवी ऑफ हायर रेट, और फिर यहाँ पे मल्टीप्लाई करना होता है हमें higher rate minus lower rate, ठीक है। ये हमें मल्टीप्लाई करना होता है। तो लोअर रेट कितना है, दो ही तो रेट है, थ्री और फाइव, लोअर कौन सा है थ्री, तो थ्री परसेंट आपका लोअर है, ठीक है। और यहाँ पे बताइए NPV of lower rate कितना है, लोअर रेट का NPV thirteen point six five, thirteen point sixty five. चलिए ये चीज़ आपके पास में क्लियर। इसके बाद एनपीवी ऑफ एलआर वही है thirteen point six five, minus करेंगे एनपीवी ऑफ एचआर, तो अब फाइव का एनपीवी थ्री पॉइंट थर्टी नाइन लेकिन माइनस है, थ्री पॉइंट थर्टी नाइन माइनस में इंटू एच आर मतलब कि ये पाँच है और ये तीन है तो ये हो जाएगा दो, ठीक है, ये दो हो जाएगा, ठीक है। जल्दी से कंप्लीट करेंगे, ये परसेंटेज में है सब, ठीक है, तो ये थ्री परसेंट है और सॉल्व करना इसे आता ही है ना, अ, नहीं सीखा तो हम यहाँ पे आईआरआर में पढ़ेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, इसे सॉल्व कैसे करा जाता है। यहाँ पे बेसिकली मैं आपको दिखा देता हूँ डायरेक्टली, डिटेल में तो नहीं पढ़ाऊँगा लेकिन यहाँ पे डायरेक्टली कैलकुलेशन दिखा दूँगा, वैसे भी समझ आ जाएगा। तो यहाँ पे थर्टीन पॉइंट ऐसे ये सॉल्व ही करिए डायरेक्ट, कितना आएगा thirteen point six five plus three point three nine, तो thirteen point six five divide by seventeen point zero four करेंगे तो यह आंसर आएगा इसका डिवाइड बाई करने से zero point zero eight zero one zero point zero नहीं है, ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो है। यहाँ पे आंसर आएगा zero point eight zero one zero five six, ठीक है, ऐसा कुछ यहाँ पे आंसर आ रहा है। इसमें ऐड कर देंगे टू परसेंट। सबसे पहले ये वाली चीज़ ख़त्म करेंगे, मतलब कि प्लस के इस तरफ की चीज़ें ख़त्म करेंगे, ये ऐड नहीं है, इंटू है, इंटू कर देंगे टू परसेंट। टू परसेंट को हम क्या पे लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ये पॉइंट में है तो ये भी पॉइंट में ही होना चाहिए, ठीक है। ये सिंपल रूल है फिफ्थ सिक्स्थ के, ठीक है ना। तो मल्टीप्लाई करिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू से, तो ये आ जाएगा zero point zero one six zero two. अब ऐड करना है तो ये परसेंटेज में, तो ये भी परसेंटेज में ही करना पड़ेगा, तो इसे परसेंटेज में लिख देते हैं थ्री परसेंट और ऐड करेंगे, इसे परसेंटेज में करना है तो इंटू हंड्रेड कर दो, मतलब कि one point six zero two one percentage, ठीक है। तो डायरेक्ट ऐड ही करना है, थ्री प्लस वन मतलब कि फोर पॉइंट आपका कितना आ जाएगा, प्लस थ्री कर दो ना, डायरेक्ट आ जाएगा answer four point six zero two one कुछ परसेंटेज आपके पास में आ जाएगा। लो जी, ये सोल्व कर दिया। आपके आईसी मॉड्यूल में कुछ अलग तरीके से था, लेकिन एक बार चेक करना पड़ेगा हमारा आंसर मैच हो रहा है या नहीं, ठीक है ना, वरना फिर मुझे यहाँ पे देखना पड़ेगा कि दूसरा कोई आंसर दे रखा है कि फोर पॉइंट, हाँ जी एग्जैक्ट आंसर आ रहा है, एग्जैक्ट आपके पास में आंसर आ रहा है। कितना आ रहा है हमारा, हाँ एग्जैक्ट आपके पास में आंसर आ चुका। इन लोगों ने पता नहीं कैसे यहाँ पे क्या क्वेश्चन को सोल्व किया, इसे इग्नोर करिएगा कम्प्लीटली। हम यहाँ पे बेसिकली वही फॉर्मूला यूज़ करा है लेकिन और तरीके से, राइट। हम यहाँ पे आईआरआर की जो मेथड होती है उस पर ही चलेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास में हो जाती है, आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैं आपको एक एक के बाद एक पेज टर्न कर रहा हूँ, अगर स्क्रीनशॉट निकालना है या फिर लिखना है तो लिख लीजिएगा। ये आपका पेज नंबर वन, ये आपका page number two working note, ये पेज नंबर आपके पास में थ्री, ये पेज नंबर फोर जहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है, और ये कोई पेज नंबर आपका फाइव, ठीक है। तो लीजिए ये इतना सा यहाँ पे क्वेश्चन था जिसे हमने अच्छे से कम्प्लीटली एक डिटेल में हमने जो है इसे डिस्कस कर लिया है। ऑब्वियसली टाइम ज़्यादा लगा है, लेकिन मुझे लगता है कि इस बार इसके आने के चांसेस ज़्यादा है, मतलब कि इस पॉइंट के, राइट। क्वेश्चन कभी भी सेम आ सकता है, नहीं आ सकता है, इस पर हमें नहीं पढ़ना चाहिए। क्वेश्चन मोस्टली सेम नहीं आएगा, कुछ ना कुछ चेंजेस होगा। ये पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट पे फोकस करिएगा, राइट। चलिए।